Hello friends, this is S.P. Singh and welcome to Smarter EveryDay. My dear friends, आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है क्योंकि इसमें बहुत ही बेहतरीन टॉपिक को मैंने डिस्कस किया है, sound system of the English language. ये B.Ed Ist year के स्टूडेंट्स के लिए और B.Ed Ist year के जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके पास एक कॉमन सब्जेक्ट होता है Language Proficiency in English, ठीक। तो ये सबके लिए कंपलसरी सब्जेक्ट है और टफ भी है क्योंकि इसकी लैंग्वेज जल्दी समझ में नहीं आती है। और लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी के मैंने बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हुए हैं और आज फिर आपके सामने एक नया वीडियो है। बहुत ही केयरफुली आप देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करके जाएं। देखिए, sound system of the English language, English language का Sound System क्या है my dear friends. देखिए, the letters are the graphic noting down of sounds. The letters यानी कि अक्षर, आर माने हैं the graphic noting down of sounds, यानी कि अक्षरों में ध्वनियां जो है वो अंकित होती हैं, ठीक। पहली बात तो ग्राफिक जो वर्ड है इसका मतलब होता है चित्रात्मक या स्पष्ट रूप से या समझना, ठीक। The letters are the graphic noting down of sounds. जो अक्षर होते हैं, जो लेटर्स होते हैं, उनमें जो साउंड होता है वो नोट होता है, यानी कि अंकित होती है, ठीक। लेटर्स में, ध्वनियों में, अक्षरों में ध्वनियां अंकित होती हैं। There are letters in English alphabet. There are 26 letters in English alphabet. आप सब जानते हैं कि English अल्फाबेट में 26 लेटर्स होते हैं, ठीक। बट लेकिन इट हैज 46 साउंड्स, लेकिन साउंड 46 होते हैं। देखिए, ध्यान रखने वाली बात यह है कि 26 letters, letters 26 in English alphabet, but it has 46 sounds, sound 46 होते हैं, ठीक my dear friends. Letters 26 और साउंड 46, जिसमें 24 कॉन्सोनेंट्स होते हैं और 12 वॉवेल्स होते हैं। ओके, कॉन्सोनेंट कितने? 24, वॉवेल्स कितने? 12, एंड 8 Dipthongs. और Dipthongs कितने होते हैं? 8। My dear friends, आपने कंसोनेंट पढ़े, आपने वॉवेल पढ़े, लेकिन डिप्थोंग आपके सामने नया वर्ड आ गया। डिप्थोंग क्या होता है? चलिए मैं डिप्थोंग, डिप्थोंग की डेफिनेशन अलग से बताता हूं। My dear friends, आपके सामने Dipthongs, देखिए डिप्थोंग को समझ लीजिए क्या है, नहीं तो आपके समझ में नहीं आएगा कि 8 Dipthongs क्या होते हैं। 2 वॉवेल साउंड्स, जो Dipthongs होते हैं वो डबल वॉवेल साउंड होते हैं, ठीक। Dipthongs क्या है? 2 वॉवेल साउंड, यानी कि double vowel sound that are pronounced, जिनको प्रोनाउंस किया जाता है टुगेदर माने साथ में, यानी कि दो वॉवेल होंगे लेकिन साथ में प्रोनाउंस किया जाएगा। कैसे, अभी समझाऊंगा। टू मेक वन साउंड, एक साउंड को रिप्रेजेंट करने के लिए दो वॉवेल की जरूरत पड़ती है। दो वॉवेल होंगे तब एक आवाज निकलेगी। फॉर एग्जाम्पल जैसे ए आई, ए आई यानी कि I, sound in fine, fine जैसे वर्ड लिखा हुआ है फाइन, क्या लिखा है, ये लिखा है, sorry F I N E, इसको हमने पढ़ा, क्या पढ़ा, फाइन, यानी कि आ प्लस ई, यानी कि ए प्लस आई जाकर के क्या बना, आई, है ना, आई बना, फा इन। हम इसको पढ़ रहे हैं फाइन, फाइन का मतलब आ बड़ा आ और छोटी ई, यानी कि ए प्लस आई मिलकर के बना आई, फाइन, ठीक। स-, यहाँ पे वॉवेल तो आई है लेकिन हम इसको पढ़ रहे हैं फा इन, यानी कि आ और ई, ए और आई दो वॉवेल मिलकर के एक साउंड को बता रहे हैं आई, ठीक, ए आई, वॉवेल दो हैं, साउंड एक बन के आई हमारे पास, ठीक है। तो ये हो गया फाइन, ऐसे फाइन। ऑयल, ऑयल, ऑयल जैसे लिखा है oil, O I, O I L, तो ओ ई, ओ ई क्या बना हमारे पास, ओ ई, दो साउंड है, ठीक, वॉवेल दो है, साउंड एक, ऑयल, ऑयल। और जैसे ए I S L E ये है, ठीक है, एल, एल पढ़ते हैं इसको, ओके। फिर है डाई, डा ई, आ ई, आई और ई, वॉवेल दो, साउंड एक, साउंड बना आई, ठीक, डाई। इस प्रकार से जो Dipthongs होता है इसको अलग अलग कर सकते हैं आप, सब अलग अलग कर सकते हैं आप। Dipthongs, पी के बाद यहाँ पे एच लगाना भूल गया, sorry, T I P H, diph, diph का मतलब होता है दो, यानी कि, और जो ये, ये देखिए डी आई, डी आई का मतलब ही होता है बांट देना, अलग कर देना, विभाजन कर देना, ठीक है। और Dipthongs को हम जो है ग्लाइडिंग वॉवेल्स भी कहते हैं, G L I D I N G, gliding vowels. Okay dear friends, Dipthongs को ग्लाइडिंग वॉवेल्स भी कहते हैं क्योंकि इसमें आवाज फिसलते हुए जाती है, फिसलते हुए निकलती है, ठीक है, ओके। तो ऑयल हो गया, जैसे ओ और ई, क्या क्या, O plus E, O E L, oil, oil sound बना रहे हैं, ठीक। और यहाँ पे स्माइल भी हो सकता है, S M I L E, smile, आ ई, आ ई, ठीक, तो आई बन गया स्माइल। दो वावेल मिलकर एक साउंड बनाते हैं तो वो डिप्थोंग होता है। समझ में आई बात? आशा करता हूँ समझ में आ रहा होगा। आ रहा है तो प्लीज वीडियो लाइक कर दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
ये देखिए, चलिए कहाँ पे थे हम लोग? हाँ, Dipthongs पे थे। तो आपको समझ में आया 24 कॉन्सोनेंट्स, 12 वॉवेल्स एंड 8 Dipthongs होते हैं english अल्फाबेट में। एज अ रिजल्ट, परिणाम के आधार पर, द स्पेलिंग यानी कि वर्तनी ऑफ वर्ड्स, शब्दों की, शब्दों की जो स्पेलिंग है does not necessarily guide pronunciation, pronunciation. The spelling of words does not necessarily guide, guide pronunciation, यानी कि शब्दों की जो स्पेलिंग है वो आवश्यक रूप से प्रोनाउंसिएशन को गाइड नहीं करती है। जैसे जो, अ, जो वर्ड्स की जो स्पेलिंग होती है, अगर हम उसी के बेस पे हम उसको नहीं पढ़ सकते। जैसे, जैसे आप पढ़ते हैं, मैं बता देता हूँ यहाँ पे देखिए, जैसे आप पढ़ते हैं, जैसे लिखा है आपके सामने woman, W O M A N मान लो वुमेन लिखे, इसको हम पढ़ें तो ये पढ़ा जाएगा वुमेन, लेकिन हम इसको पढ़ते हैं वीमेन, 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 ठीक। तो जो इसकी स्पेलिंग है हम उस स्पेलिंग पर नहीं जाते हैं, हम उसके प्रोनाउंसिएशन पर जाते हैं कि उसका प्रोनाउंसिएशन क्या निकल रहा है, है ना। क्योंकि जो शब्दों, अब ये लाइन क्या कह रही है, लाइन कह रही है हमारी कि, सॉरी कहाँ गया, as a result the spelling of words, यानी कि शब्दों की जो स्पेलिंग है डज नॉट नेसेसरली, वो जो है उसको आवश्यकता नहीं है गाइड करने की प्रोनाउंसिएशन को, स्पेलिंग जो है उससे उसका प्रोनाउंसिएशन नहीं निकलता। जैसे वीमेन, इसको लिखा वुमेन है, पढ़ते इसको वीमेन है, है ना। और इसी प्रकार से बहुत सारी स्पेलिंग्स हैं। तो चलिए आगे देखते हैं, ये लाइन समझ में आई। एज अ रिजल्ट, परिणाम के आधार पर the spellings of words, words की जो स्पेलिंग है उसको वो जो है, अ, आवश्यक रूप से प्रोनाउंसिएशन को या उच्चारण को निर्देशित नहीं करती है, उसको गाइड नहीं करती है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे the word city, C I T Y city, B U S I busy, है ना, लिखा है। अगर हम इस पे जाएं, स्पेलिंग पर जाएं तो होगी spelling B U S Y, यानी कि इसको हम बुसी पढ़ना चाहिए, है ना। अगर स्पेलिंग पर जाएंगे तो बुसी कहेंगे, लेकिन नहीं, स्पेलिंग जो है वो उच्चारण नहीं देती है, प्रोनाउंसिएशन नहीं देती है। इसको हम पढ़ते हैं बिजी। साउंड आ रहा है आई का, किसका साउंड आ रहा है, आई का, तो ये बिजी पढ़ेंगे इसको। Women, okay, etcetera have the similar sound, इनकी इनमें सब में सिमिलर साउंड आ रहा है, एक जैसा साउंड आई का। दो, यद्यपि represented by different vowels, vowel तो अलग अलग हैं, जैसे आई है, यू है, ओ है, लेकिन रिप्रेजेंट किसके द्वारा हो रहे हैं, आई रिप्रेजेंटेड डिफरेंट वॉवेल्स, अलग अलग साउंड रिप्रेजेंट कर रहे हैं लेकिन साउंड अलग आ रहा है, ठीक। वॉवेल अलग है, साउंड अलग है।
बिसाइड्स, इसके अतिरिक्त there are some silent letters, इसी प्रकार से कुछ साइलेंट लेटर्स होते हैं English में, जैसे टी इन लिसन, जैसे जो लिसन वर्ड है L I S T E N, है ना, पढ़ें तो इसको लिस्टन पढ़ें, लेकिन नहीं, टी इसमें साइलेंट है तो लिसन हो जाएगा। के इन नाइफ, नाइफ में के एन आई एफ, यानी कि के की कोई जरूरत नहीं है तो, लेकिन ये लगा हुआ है यहाँ पे, के साइलेंट है। I in half, H A L F half, अगर एच ए एफ लिखें तब भी हाफ है, लेकिन एल लगा हुआ है और एल साइलेंट है तो ये हाफ हो जाएगा। तो क्या है कि इसमें English में कुछ वर्ड, कुछ लेटर्स साइलेंट होते हैं। ओके, एज अ रिजल्ट, परिणाम के आधार पर the spelling of words does not necessarily guide pronunciation, यानी कि शब्दों की स्पेलिंग जो है वो आवश्यक रूप से प्रोनाउंसिएशन यानी कि उच्चारण को निर्देशित नहीं करती है। जैसे उदाहरण के तौर पर the words city, busy, women etcetera, है ना, हैव द सिमिलर साउंड, इनमें आवाज जो है वो सिमिलर है, सामान्य है, एक जैसी है आई की, लेकिन ये जो वर्ड्स हैं वो रिप्रेजेंट हो रहे हैं किसके द्वारा, I U and O, different vowels के द्वारा। इसके अतिरिक्त there are some silent letters, कुछ साइलेंट लेटर्स होते हैं English में, जैसे कि टी लिसन में, के नाइफ में और आई हाफ में। ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर हुई तो अंगूठा दिखा दीजिए, लाइक मार दीजिए। आगे बढ़ते हैं। दस, इस प्रकार से there was an apparent need of having symbols which are called phonetic symbols. देखिए, यानी कि there was an apparent need, apparent, apparent का मतलब क्या होता है? अपेरेंट का मतलब होता है स्पष्ट, क्लियर, प्रकट या प्रत्यक्ष। नीड माने आवश्यकता, ऑफ हैविंग माने रखने की, सिंबल्स माने प्रतीकों को, विच माने जिनको, आर, आर माने है, कॉल्ड माने कहा जाता, फोनेटिक सिंबल्स, यानी कि इस प्रकार प्रतीकों के होने की जो स्पष्ट आवश्यकता थी जिसे हम ध्वन्यात्मक प्रतीक कहते हैं। फोनेटिक सिंबल को ध्वन्यात्मक प्रतीक कहा जाता है। These symbols endeavor to represent the exact sound for pronunciation purpose. These माने ये, सिंबल्स माने प्रतीक, इंडेवर, इंडेवर का मतलब होता है, इंडेवर का मतलब होता है कोशिश करना या प्रयास करना, टू रिप्रेजेंट, रिप्रेजेंट करने के लिए, यानी कि उसका प्रतिनिधित्व करने के लिए, दिखाने के लिए, द एग्जैक्ट माने ठीक, सटीक, साउंड माने आवाज, फॉर प्रोनाउंसिएशन माने उच्चारण के लिए, यानी जो है प्रोनाउंसिएशन पर्पज, यानी कि जो है शब्दों के उच्चारण के उद्देश्य को लेकर के। समझिए कि ये जो सिंबल्स हैं ये उच्चारण के उद्देश्यों के लिए सटीक ध्वनि का प्रतिनिधित्व करने का प्रयास करते हैं। ठीक है, ये जो सिंबल्स हैं, these symbols इंडेवर, ये जो सिंबल्स हैं ये इंडेवर करते हैं, कोशिश करते हैं टू रिप्रेजेंट करने के लिए द एग्जैक्ट माने ठीक, सटीक आवाज को, फॉर प्रोनाउंसिएशन पर्पज यानी कि उच्चारण के उद्देश्य को लेकर के सटीक ध्वनि को रिप्रेजेंट करने का प्रयास करते हैं। ये सिंबल सटीक ध्वनि को रिप्रेजेंट करने का प्रयास करते हैं। आगे बढ़ते हैं।
These symbols were given out by the International Phonetic Association. ये जो सिंबल्स हैं ये इंटरनेशनल फोनेटिक सिंबल्स के द्वारा दिए गए हैं। We can broadly divide the sounds into, we can broadly, broadly मतलब होता है मोटे तौर पर, डिवाइड कर सकते हैं साउंड्स मतलब ध्वनियों को, इनटू किसमें, वॉवेल साउंड और कंसोनेंट साउंड्स में। A vowel sound is made when, when there is no closure of the air stream by various speech organs, partial or complete. देखिए, एक जो वॉवेल साउंड होती है वो तब की जाती है जब there is no closure. Closure, closure मतलब किसी भी प्रकार का कोई बंद परिप्रेक्ष्य ना हो, ऑफ द एयर माने हवा का, स्ट्रीम हवा की, अ, धारा का, बाय वेरियस माने अनेक प्रकार के, स्पीच मतलब भाषण में, ऑर्गन्स माने अंग, यानी कि एक वॉवेल साउंड तब की जाती है जब हम किसी प्रकार की स्पीच दे रहे हों और वहां पर हम जो हवा निकले मुंह से वो हवा नहीं निकलनी चाहिए, ठीक है। In the English alphabet, English alphabet में क्या है कि देयर आर ओनली फाइव वॉवेल्स, पांच ही वॉवेल हैं, पांच ही वॉवेल हैं, A E I O U, but there are twenty twenty one vowel sounds. Vowel पांच, उनकी साउंड इक्कीस। They are divided into pure vowel sounds, इनको डिवाइड किया गया है प्योर वॉवेल साउंड और Dipthongs में, ठीक है। प्योर वॉवेल साउंड कह दो या वॉकेट्स एक वर्ड में कह दो, Dipthongs कह दो या कॉन्ट्रैक्ट्स कह दो, ठीक है माय डियर फ्रेंड्स। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके लिए, बाय S.P. Singh, बी बाय, ये पॉइंट कहाँ से लग गया, by S.P. Singh. So my dear friends, आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करके जाइएगा और नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए, ठीक है। So okay, thank you.